हैं आप लोग? मैं ADARSH BAJPAI आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। मैंने civics के पहले चैप्टर में थोड़ा सा introduction बताया था, power sharing जो कि चैप्टर है उसमें मैंने आपको बताया था इथनिक कंपोजिशन। हमने क्या बताया था कि किस तरीके से बेल्जियम कंट्री की बात करें, किस तरीके से वहाँ पर डाइवर्सिटी आ रही थी, किस तरीके से अलग-अलग ग्रुप फॉर्म, ग्रुप फॉर्म्ड हो रहे थे। इसी तरीके से हमने Srilanka में देखा था कि किस तरीके से ग्रुप फॉर्म हो रहे थे। आपको परसेंटेज पता होना चाहिए, Srilanka में की बात करें या बेल्जियम की बात करें या ब्रुसेल्स की बात करें, उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन थे उनको आपको रिवाइज करना है और उस वीडियो को देखना है, एक नोट्स बना लेनी है जिसमें सारे पॉइंट्स को आपको देखना है। आज हम देखते हैं, आज हम लोगों का टॉपिक क्या है। आज हम लोगों का टॉपिक है कि Srilanka की अगर हम बात करें, मेजोरिटेरियनिज्म इन Srilanka. सबसे पहले आपको बताया है step taken to establish Sinhala supremacy are. Sinhala को सुप्रीमेसी दे दी गई, सिन्हाला को क्या बना दिया गया, एक तरीके से हम बोल सकते हैं ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया गया था। अब आपको पता है लैंग्वेज के बेसिस पे डाइवर्सिटी दोनों कंट्री में ही थी, लगभग Srilanka में भी थी और बेल्जियम में भी क्या था, लैंग्वेज के बेसिस पे कंट्रीज में डाइवर्सिटी आ रही थी। इस डाइवर्सिटी से बहुत सारी प्रॉब्लम आई, उनको हम देखेंगे। अब जैसे पहले हम बात करते हैं Srilanka की, तो देखिए आपको पहले पहला पॉइंट नहीं सेकंड पॉइंट समझना है। In 1956 act was passed to recognise Sinhala as the only official language, thus disregarding Tamils. क्या कर दिया गया 1956 में, 1956 में सिन्हाला लैंग्वेज को क्या कर दिया गया, वहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज बना दी गई। तमिल लैंग्वेज से वहाँ का कोई मतलब नहीं था, एक तरीके से हम बोल सकते हैं सिन्हाला को क्या कर दिया गया, ऑफिशियल लैंग्वेज बना दी गई। ऑफिशियल लैंग्वेज, जैसे आप ऑफिशियल की मीनिंग जैसे ऑफिस में जो बोली जाती है, राष्ट्र के लेवल पे जो भी भाषा है उसे हम क्या बोल सकते हैं, राष्ट्रीय भाषा एक तरीके से इसे बना दिया गया। किस लैंग्वेज को, सिन्हाला पर। अब देखिए अब कंट्री में प्रॉब्लम आएगी, क्यों? क्योंकि Srilanka की बात करें तो वहां पर तमिल स्पीकिंग भी थे, लेकिन सिन्हाला लैंग्वेज को क्या कर दिया गया था, वहां पर ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया गया था। Sinhala were given to favour in government job, Sinhala को प्रेफरेंस, सिन्हाला को प्रेफरेंस दिया जा रहा था गवर्नमेंट जॉब में, ठीक है, उसके फेवर में ज़्यादा बातें की जाती थी। गवर्नमेंट जॉब में क्या करते थे, सिन्हाला लैंग्वेज को ज़्यादा प्रेफर्ड किया जाता था। ये सब अलग-अलग पॉइंट थे। जैसे थर्ड पॉइंट की अगर हम बात करें, Buddhism are favoured and given to special protection constitutionally. इसी तरीके से ये लैंग्वेज के बेसिस पे ये सारी क्या थी, डाइवर्सिटी थी। अब देखिए जब इस कंट्री में हम बोल सकते हैं कि Srilanka में जब ये कर दिया गया, सिन्हाला लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया गया, तब वहां पर क्या था, लास्ट पॉइंट आप देखेंगे तो इसे क्या कर दिया गया, ये एक वायलेंस में चेंज हो गया, जिस वायलेंस को हम क्या बोलते हैं, सिविल वार। क्या बोल सकते हैं, सिविल वार। इस तरीके से क्या कर दिया गया यहाँ पर, सिविल वार कर दिया गया, जिसका क्या था, इस डाइवर्सिटी को यहाँ पर पावर शेयर नहीं की गई थी, इसलिए यहाँ पर क्या हो गया, सिविल वार हो गया। जिस सिविल वार में यहाँ पर आपसे बताया गया है बहुत सारे लोग, ठीक है, दोनों कम्युनिटीज के, ठीक है, दोनों समुदाय के लोग क्या हुए, बहुत सारे लोगों की डेथ हुई, बहुत सारे लोग आपस में क्या किए गए, मारे गए हैं। ये पॉइंट आप समझ लीजिए। Thus all increases the feeling of alienation among Tamil, they were denied political right and were discrimination. क्या हुआ, जो तमिल स्पीकिंग थे, Srilanka की बात करें, जो तमिल स्पीकर्स थे, एक पॉइंट मिस हो गया था, इसकी मीनिंग समझ लीजिए अगर आपको नहीं समझ में आया। जो तमिल स्पीकर्स थे वो क्या कर रहे थे, वो खुद को अलग समझ रहे थे कंट्री से। उन्हें लग रहा था कि डिस्क्रिमिनेशन, हमारे साथ ऐसा भेदभाव क्यों हो रहा है, जब मैं भी इस कंट्री में रह रहा हूँ तो ऐसा क्यों किया गया कि सिन्हाला लैंग्वेज को ही गवर्नमेंट जॉब में प्रेफरेंस दी जाती है, और जो 1956 में सिन्हाला लैंग्वेज को ही ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया गया। इसीलिए क्या होता है, इसी कारण से Srilanka में एक वार होता है, जिस वार का नाम क्या था, सिविल वार था। सिविल वार में क्या होता है, वार जब भी होंगे, जब भी विश्व युद्ध होंगे, इतिहास गवाह है, उसमें क्या होता है, नुकसान ही होता है देश का, देश की अर्थव्यवस्था का नुकसान होता है। और क्या हुआ, बहुत सारे लोग वहां पर मार दिए गए, आपस में मारे गए एक दूसरे के द्वारा, इसीलिए किल बोला गया कि एक दूसरे में आपस में क्या किया, लोगों को मार दिया। अब देखिए, ये सिर्फ ये टॉपिक नहीं कि Srilanka में क्या हुआ, ठीक, यहाँ से आपको पता ये भी चलेगा कि जब भी पावर शेयर नहीं की जाएगी कितना बड़ा वायलेंस हो गया और कितने ज़्यादा लोगों की जान चली गई, एक तरीके से वार हो गया। अब सेकेंड हम टॉपिक पढ़ेंगे एकोमोडेशन इन बेल्जियम। बेल्जियम में इसके जस्ट अपोजिट चेंज हुए हैं। जैसे Srilanka और बेल्जियम की स्टोरी से ही हम power sharing को समझते हैं। आपने यहाँ पर समझा Srilanka, दो मिनट में मैं आपको फिर से रिवाइज कराता हूँ कि Srilanka में हुआ क्या। Srilanka में कुछ तमिल स्पीकिंग हुआ करते थे, जो क्या करते थे, तमिल बोलते थे, और कुछ क्या थे, सिन्हाला बोलते थे। लेकिन वहां पर क्या किया गया, सिन्हाला को ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया गया, और जो गवर्नमेंट जॉब थी वहां पर उन लोगों को क्या कर दिया गया, जो गवर्नमेंट जॉब थी उनके फेवर में हो रही थी, उन्हें ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता था जो सिन्हाला लैंग्वेज स्पीक करते थे। जब 1956 में ये रूल बना दिया गया, ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया गया सिन्हाला को, तो जो भी तमिल स्पीकिंग पीपुल्स थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने पॉलिटिकल राइट और इस डिस्क्रिमिनेशन के लिए लड़ाई करना स्टार्ट कर दी कि हमारे साथ ऐसा भेदभाव क्यों हो रहा। और उसी का रिजल्ट क्या था कि वहां पर एक सिविल वार हुआ, और उस सिविल वार में थाउजेंड ऑफ पीपुल, हजारों लोग क्या किए उस युद्ध में मारे गए। तो ये रीजन क्या था, power sharing. अब देखिए यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन और आता, अभी आपने Srilanka नहीं पढ़ा कि Srilanka में क्या किया गया। Srilanka में भी पावर शेयर नहीं है, आपको पता है डच स्पीकिंग भी है, फ्रेंच स्पीकिंग भी है, और वन परसेंट पूरी कंट्री की बात करें तो जर्मन स्पीकिंग भी है। वहां पर क्या होगा, ठीक है, वहां पर क्या होगा हम आगे देखते हैं, क्या वहां पर भी इसी तरीके का कोई वार होगा या वहां पर किसी तरीके का चेंज होगा, ठीक है, ये हम देखते हैं।
बात करते हैं अब हम Srilanka की। जैसे हमने की Srilanka की बात, अब हम बात करेंगे बेल्जियम की। किस कंट्री की बात करेंगे? बेल्जियम की। बेल्जियम और Srilanka ये दोनों कंट्री आपको वर्ल्ड मैप में देखनी है कि ये दोनों कंट्री कहाँ पर हैं। Srilanka कहाँ पर है और बेल्जियम कहाँ पर है। और बेल्जियम की कैपिटल क्या है? ब्रुसेल्स। ठीक है, इस तरीके से सबसे पहले देखिए ये जो पॉइंट दिए गए इन्हें आपको नहीं देखना है, यहाँ पर कुछ समझिए। आपको पता है बेल्जियम में भी क्या था, इस तरीके की कम्युनिटी थी कि फ्रेंच स्पीकिंग लोग थे और डच स्पीकिंग लोग थे। लेकिन जैसा Srilanka में हुआ कि उन लोगों ने पावर नहीं शेयर की और उसका रिजल्ट क्या था कि एक सिविल वार हो गया जिसमें बहुत सारे लोगों की, थाउजेंड लोगों की नियर अबाउट जाने चली गई। लेकिन बेल्जियम में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। बेल्जियम की गवर्नमेंट ने बेल्जियम में क्या किया है, वहाँ की पार्लियामेंट ने कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज किया। आपको पता होना चाहिए जैसे बहुत सारे रूल होते हैं, बोला जाता है कि ये रूल कॉन्स्टिट्यूशन में भी है, लेकिन जब कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया है, जब संविधान लिखा गया तो उसमें एक टर्म दिया गया है अमेंडमेंट के लिए, जिसे बोल सकते हैं हिंदी में एक तरीके से संशोधन। अब आप सोचेंगे कि जब एक बार संविधान लिख दिया गया तो जो भी संविधान के निर्माता थे, जिन्होंने संविधान को लिखा है, उन्होंने ऐसा क्यों किया, ये अमेंडमेंट के लिए एक टर्म क्यों छोड़ दिया कि कभी भी फ्यूचर में संविधान संशोधन किया जा सकता है। देखिए इसको पहले आप समझिए, जब संविधान लिखा जा रहा था तब काफ़ी लोगों का ये मानना था कि जैसे जैसे टाइम चेंज होगा, सोसाइटी में लोगों की थिंकिंग जो है, विचारधारा जो भी है, विचारधाराएं वो क्या होंगी, चेंज होंगी। उसके लिए हो सकता है जो अभी हम पॉइंट लिख रहे हैं संविधान में, कॉन्स्टिट्यूशन में, वो हो सकता है उस टाइम पे हमें चेंज करना पड़े, या जैसे जैसे हमारी सोसाइटी चेंज होगी, थिंकिंग चेंज होंगे, उस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन में भी कुछ चेंज करने पड़ेंगे। तो ये संविधान संशोधन किसी भी कंट्री के संविधान में किया जा सकता है, उसके लिए भी कुछ कंडीशन है, ठीक। तो उन्होंने क्या किया, बेल्जियम की गवर्नमेंट ने अमेंडेंट किया कॉन्स्टिट्यूशन को। कॉन्स्टिट्यूशन को क्या किया, अमेंडेंट किया। वहां का जो भी संविधान था उसमें कुछ संशोधन किए। कब, 1870 से 93, थर्टी थ्री में एकोमोडेशन डाइवर्सिटी। क्यों? क्योंकि वहां पर डाइवर्सिटी स्टार्ट हो गई थी। जैसे कि डच स्पीकिंग थे और फ्रेंच स्पीकिंग, आपको पता है वो क्या कर रहे थे, अलग-अलग अपने ग्रुप फॉर्म करना स्टार्ट कर दिए थे। तो वहां पर कॉन्स्टिट्यूशन को क्या किया गया, अमेंड किया गया, उसमें कुछ संशोधन किए गए। और संशोधन के बाद कौन से नए पॉइंट आए, क्या चेंज किया गया, आपको ये पता होना चाहिए कि बेल्जियम में कैसे पावर को शेयर किया गया। देखते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल प्रेस्क्राइब्स कि कॉन्स्टिट्यूशन से क्या किया गया, चेंज किया गया। Next point, power were be given to the state government, they were not subordinated to central government. Subordinate, देखिए इसका मतलब क्या किया गया, स्टेट गवर्नमेंट को पावर दे दी गई। वहां पर क्या किया कर दिया गया, जितने भी स्टेट थे सबको पावर दे दी गई कि उस पर सेंट्रल गवर्नमेंट का तो रूल रहेगा, लेकिन आप अपने स्टेट को देखिए। इस तरीके से क्या कर दिया गया, पावर को डिवाइड कर दिया गया। दूसरी जो भी बात थी, Third kind of government, community government was formed. This government has power regarding cultural, educational and language related issue. और दूसरी इंपॉर्टेंट आपको बात पता होनी चाहिए कि वहाँ पर जो डाइवर्सिटी चल रही थी, पावर शेयर नहीं हुई थी, उसके लिए क्या किया, फ्रेंच स्पीकिंग और डच स्पीकिंग जो भी थी, ध्यान से सुनिएगा, ये पॉइंट आपको याद रखना है बोर्ड तक। जो डच स्पीकिंग और फ्रेंच स्पीकिंग कम्युनिटी थी उनके लिए पार्लियामेंट में नंबर ऑफ सीट क्या कर दी, इक्वल कर दी। और ये भी बता दिया नंबर ऑफ सीट इक्वल की, इसके साथ में एक पॉइंट और बता दिया कि कोई भी डिसीजन अगर बनाना है, कोई भी डिसीजन, कोई भी निर्णय लेना है पार्लियामेंट में, तो उसमें डच कम्युनिटी भी होनी चाहिए और कौन सी कम्युनिटी, फ्रेंच कम्युनिटी, ये दोनों कम्युनिटी एक साथ होनी चाहिए, तभी कोई पार्लियामेंट से नया रूल बनाया जा सकता है। उन लोग दोनों के लिए पार्लियामेंट में नंबर ऑफ सीट क्या कर दी, इक्वल कर दी। यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं किया गया था कि डच स्पीकिंग को ही नेशनल लैंग्वेज बना दिया जाए या उनके लिए गवर्नमेंट में, ठीक है, या जो भी गवर्नमेंट रिलेटेड जॉब है उसमें किसी तरह के उन्हें छूट दी जाए, ऐसा क्या किया गया बेल्जियम में, ऐसा कुछ भी नहीं किया गया। तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए कि बेल्जियम में आ, क्या कैसे कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज किया गया, क्या किया गया, बेल्जियम में कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज किया गया। अगर हम पावर शेयरिंग की बात करें कि क्या बेल्जियम में पावर शेयर हुई, तो आपका आंसर क्या होगा, यस। कैसे पावर शेयर हुई, वहां का जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसने कहा कि डच वाले जितने भी लोग हैं और फ्रेंच वाले, उनके लिए पार्लियामेंट में सीट इक्वल होंगी, ठीक है। तो इस तरीके से वहां पर पावर शेयर हो गई। लेकिन अगर आपसे हम पूछे कि आप बताइए Srilanka में क्या हुआ, Srilanka में पावर शेयर कैसे हुई, तो आप बताएंगे नहीं, Srilanka में पावर शेयर नहीं हुई। अगर आपसे बोल दिया जाए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में कि Srilanka में पावर शेयर क्यों नहीं हुई, क्या रीजन, पावर शेयर ना होने के बाद क्या हुआ, तो आप क्या बता सकते हैं, सिविल वार उसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सिविल वार। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन आपसे एक पूछा जा सकता है, डिफरेंस में कुछ क्वेश्चन आते हैं। बेल्जियम की जो भी डाइवर्सिटी थी, जो बेल्जियम की प्रॉब्लम थी उसे कैसे खत्म किया गया, और जो Srilanka की प्रॉब्लम थी वो कैसे खत्म हुई। जो डाइवर्सिटी थी दोनों दोनों कंट्री में, दोनों कंट्री में अलग तरीके से खत्म की गई। Srilanka की बात करें तो वहां पर लोगों ने पावर शेयर करने से मना कर दिया, वहां की गवर्नमेंट ने पावर शेयर नहीं किया, एक ही कम्युनिटी को पूरी पावर दे दी सिन्हाला को, इसलिए वहां पर क्या किया, जो तमिल स्पीकिंग थे उन्होंने क्या कर दिया, रिवाल्ट कर दिया, सिविल वार हो गया। लेकिन बेल्जियम में हम इसके अपोजिट बता सकते हैं, वहां पर ऐसा नहीं किया गया, वहां पर वहां की गवर्नमेंट ने क्या किया, कॉन्स्टिट्यूशन चेंज किया, क्योंकि ऐसे कोई नए रूल कुछ नहीं बनाए जा सकते, कुछ कॉन्स्टिट्यूशन चेंज किया और नंबर ऑफ पार्लियामेंट में क्या कर दिया, सीट इक्वल कर दी। ये सेकेंड वीडियो था हमारा पावर शेयरिंग का। इसके बाद कुछ वीडियो हम और देखेंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिससे सभी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच सके। Thank you.